नवस्कार स्वागत आपका इंडिया की बात में मैं अभिसार शर्मा और मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश और आज जो तीन मुद्दे मैं आपके साथ लेकर आया हूँ मुद्दा नमबर एक मद्द प्रदेश राजिस्थान छतीस गड़ के चुनावों में प्रशासन और चुनावायुक का खुला पक्षपात भाषपा के पक्ष में मुद्दा नमबर दो उत्तरा खंड टनल से 41 मजदूर निकले देश ने राहत की सासली मगर गोदी मीडिया का शर्म ना खेल प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी के महिमावंडन में और मुद्दा नमबर तीन दे यानि कि सामवेधानिक मर्यादाओं की तमाम हदों को पार कर दिया शुरुवात हम करना चाहेंगे चुनावों से जैसे कि आप जानते हैं तीन दिसंबर को नतीजे आने वाले हैं मगर इन चुनावों में अगर एक चीज़ दिखाई देती है दोस्तूं कि किस तरह से ज़र को कैद कर लेते हैं अपने कैमरे में बात वहां ही रुकती है मध्यप्रदेश के मंत्री हैं गोविंद राजपूद गोविंद राजपूद जो हैं वो अपना खर्चा कम दिखाने के लिए कलेक्टर के साथ साठगाट करते हैं यह सारी चीजे और ही होती हैं दूसरी देखें अविसार मैं समझता हूँ कि इसके लिए सिर्फ और सिर्फ अगर कोई एक संस्था जिमेदार है तो वो भारत का निर्वाचन आयोग है क्योंकि अगर निर्वाचन आयोग जो इंजन है पूरे के पूरे चुनाव प्रणाली का चुनाव की प्रक्रिया का अगर वो नीचे के करमशारियों को सस्पेंट किया गया लेकिन जो कलक्टर है टर्णिंग आपसर उस पर कुछ भी नहीं हुआ तो ये बताता है कि मिली भगत कितनी स्ट्रॉंग है भाशा क्या है समुद्दे का पंच अभिसार देखी एक बात जो 2014 के बाद से एक नया नॉर्मल बन गई है भारती लोक तंत्र का उसका ये नमूना है कि सारा तंत्र सारी जो मशीनरी है उसकी जो निश्पक्षता है वह सब दाउं पे लग गई है और चुनाव जीतने के लिए यहाँ जब मैं बोलती हूँ पूरी बेहियाई के साथ खड़ा नजर आता है और कहीं से भी ना कोई एकाउंट बिलिटी है ना कोई शर्म हया बाकी है भाजपा सत्ता में आए इसके लिए सारे लोग पूरी बेशर्मी के साथ काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं अभिसार क्या है इस पर आपका पंच? आजाद भारत के इतिहास में भाचपा जैसी कोई पार्टी नहीं रही जिसने इस तरह से सामविधानिक मर्यादाओं की धज्यां उड़ाई है जीत के लिए कुछ भी करने को तैयार है इसलिए शुनाव आयोग पर सुप्रीम कोट का फैसला इसलिए जरूरी था कि आयुकतों की नियुकती में सरकार का पलड़ा भारी नहीं होना चाहिए जिससे मोधी सरकार ने पलड़ दिया था जिससे आप समझ सकते हैं ये सारा खेल कैसा है भाशा हमने देखा वो वाइरिल वीडियो जिसमें पोस्टिल बैलेट्स खोले जा रहे हैं मुझे अब चलिए उसमें ग अधिप्रदेश के मंत्री हैं उन्होंने कलेक्टर से बात कर दी कि भाया मेरा खर्चा जादा हो गया है हाफ कर दीजे जो क्वालिस की गाडिया है या स्कॉर्प्यू की गाडिया है दिन में खर्चा 24 सो है उसे 12 सो कर दिया है मतलब जैसे कहते न सहीं भाय कोतवाल तु डर काहे का मतलब कुछ भी करो तुम्हें कोई नहीं चू सकता और देखे इस यह सारी चीजें बिल्कुल सही का विसार आपने कि यह सारे तत्थे वह हैं जो हमारे सामने आए हैं अब आप सोचिए कि जहां पर वीडियो लोग नहीं बना पाए या जो पर्दे के पीछे के खेल हैं वो जिस तरह से चल रहे होंगे उससे एक बात साफ है अबिसार कि इन सब को डर भी नहीं है मैं तो मद्रप्रदेश में थी जिसमें केंद्री मंत्री तोमर को यह संदर्व में तमाम वीडियो सामने आ रहे थे और मजाल है कि एक व्यक्ति भाश्पा का स्पोक्सपर्सन भाश्पा का स्थानिय नेता उस पर मुझ खोल पाए और प्रधान मंत्री जी वहीं चुनवा प्रचार कर रहे थे इससे यह पता चलता है कि जो भाश्पा का भ्रष्टाचार है यह जो सारे उदाहरण आप बता रहे हैं यह भ्रष्ट आचरण है करप्ट प्रैक्टिस हैं सवाल है कि किसने खोली किसके कहने से ऐसे ही थोड़ो होता है कि आप पोस्टल बैलेट खोल देते हैं ऐसे ही थोड़ो है कि आपको यह confidence है कि आप डीम के पास जाएंगे कहेंगे सर मेरा हाफ कर दीजे यह सारा जो चुनवा प्रचार में दिखाई दे रहा वो भी तब जब देश मिश्रा दीपकारिया यह वो दो कलेक्टर्स हैं जिनके चलते हैं काम हुआ हम लगातार देखने हैं आपको याद होगा बिहार के चुनावों में भी 5-6 सीटों में खबरें आ रही थी कि RGD जीत गई और फिर आखरी लम्हे में क्या खेला हुआ कोई नहीं जानता इ कि अपने आप में कितना खतरनाक है किस तरह का इंडॉक्रिनेशन इन कलेक्टर्स का हो गया है जो कहने को गर्मेंट सर्वेंट्स हैं मगर पार्टी विशेश के प्रवक्ताओं की तरह काम करते हैं देखिए आपने बिहार का जिक्र किया तो मुझे याद आती है एक घटना कि एक किसी जिले में शक्ती आदो नाम के एक उमीदवार अरजडी के थे उनको वकायदे कलेक्टर ने फोन किया क्योंकि वो जा चुके थे वहां से गर आराम से क्योंकि उनको मालूम था कि वो जीत रहा है कि बही आ जाओ डिक्लेर हो गया है अब आप ले जाएए आए कि डिक्लेरेशन के बाद आवे चुनाव के बाद तो कोई नहीं जानता कि वही इस डेमोक्रिसी का क्या आल है और देखें दुनिया में शायदी कोई सब भिलोक्तांत्रिक देश होगा कोई भी सब भिलोकतांत्री जहां पर एलेक्शन के बाद जहां एवियम्स रखी जाती है यहां बैलेट बाक्त की व्यावस्ता है वह रखा जाता है वहां विपक्ष के लोग पहरा देते हो रात में और दिन में ऐसा दुनिया का देश इंडिया के दौर अपना भारत है क्योंकि लोगों को प्रशास्निक मशिनरी पर चुनावायों की मशिनरी पर भरोसा नहीं आए लोग एक एक कांस्वेंसी में पहरा दे रहा है विपक्ष के यह आश्चज रख रहे हैं कि हम विश्व गुरू हैं लोग तंत्र के हम अपने को दावा करते हैं कि विश्व गुरू हैं तो मतलब आप क्या कहेंगे और देखिए बीरोक्रेसी की बात की अभी सार सेना को भी सबसे शॉकिंग बात है जो जिक्र किया जा रहा है यहां पर सैनिकों को कहा जा रहा है कि आप जब चुट्टी पर जाएं तो सरकार की उपलब्धियां सेना को नहीं बख्षा आपने सेना हो गई और नहीं जॉइन सेक्रेटरी लेवल तक के लोगों को कहा गया ह आप प्रचार प्रसार करेंगे यानि वो आपके पर्सनल एजेंट्स के तौर पर काम कर रहे हैं अमरित काल जी तो यह बहुत चिंटत करने वाली बात क्या दिखाई दे रही है कि यह तो है ही और मैं इस पर प्रतिक्रिया दोने से बहुत त्वरित चाहूंगा आप दोनों के लिए अगर विपक्ष बहुत मजबूर टीम नहीं बनाता तो जिस तरह की तैयारी है जिस तरह से सारा का सारा सिस्टम उर्मिलेश जी चुनावायों की बात कर रहे हैं मैं तो कह रहे हूं कि कम्प्लीट सिस्टम एक तरह से हाईजैक जहां को लीगल मदद नहीं मिल सकती चुनाव आप दर्वाजा खट-खटाएंगे कि कि का पूलिस का खट-खटाएंगे आप एड्मिस्टेशन का खट-खटाएंगे आप बाद में जाके नियाय पालिका का खट-खटाएंगे एक पनौती वाले बयान पर आपने नोटिस दे दिया बवाल कर दिया मीडिया के जरिया आपने उस मुद्दे को उठा दिया मगर प्रधान मंत्री फासी लगाने तक की बात करते हैं साहब इतना गंभीर आरोप उस पे हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं उर्मिलेश जी प् माम चीज़े तो हैं ही जो हमारे सामने उबर कर आ रही है एक लोकतंत्र में मीडिया सत्ता पक्ष की या जो पॉलिटिकल पार्टी शामिल है उसकी धज्या उड़ा देता है मगर यह मुद्दे शर्चा में नहीं आते हैं उर्मिलेश जी देखे ऐसा है कि मैं समझता हूं कि जिस मुल्क में अगर प्रशासन पूरी तरह अंधा हो जाए इस तरह से कि वो एक पार्टी विश्यस के लिए काम करना शुरू कर दे समवैधानिक संस्थाएं बिलकुल गुलाम बन जाए उस देश में जहां कि मीडिया बिलकुल मीडिया न रह जाए खासकर टीवी पुरम किया जा सकता है कि जनता इतनी उस देश की जागरित हो जाए कि वो तमाल इन इन शड़ियंत्रों को बिलकुल रिजेक्ट कर दे उनको परदाफास कर दे और आगे बढ़ जाए लेकिन दुख़द यह है कि हमारे देश में जो नार्थ हिंडिया हिंदी भाशी चेतर है वहा भाश्बा कि चुनाव प्रचार ही निगÏ खत्म होता है हमें कहता है प्रधान मंत्री पहुंच जाते हैं मीडिया कहता कि प्रधान मंत्री उड़ा रहे है टिक है प्रधान मंत्री के ढालते हैं उसमें पाइलिट की दस्वीर नहीं है उन caliber की तस्वीर है उमिचाई कल आज राज्यों के चुनाव हुए हैं, आज वोट पड़ा रहा है तेलंगाना में, सब जगा सिर्फ और सिर्फ मोदी जी है, तो प्रधान मंत्री से लेकर मुख्य मंत्री और मुझे लगता है आने वाले दिनों में कॉर्परेशन का भी चुनाव होता है, दिली में भी उनी का चेहरा था, तो नीचे से लेकर उपर तक सिर्फ एक चेहरे का भरोसा है, और सबसे रणनीती इनोंने जो बनाई है, कि जिस दिन मद्दान होना होता है, उस दिन एक बड़ा इवेंट होता है, जिसका लाइफ कवरेज होता है, तो दो दोजार उनीस से ही हो रहा है, जो जो कोई भी इतना ताकतवर ना हो जाए, कि दूसरे की आवाज न सुनाई दे, उसे ध्वस्त करने पे भारती जनता पार्टी का पूरा का पूरा शाशन और मोधी सरकार उतारू है, जिक्र किया था यहां उर्मिलेज जी ने मीडिया की किर्दार का, उत्तरा खंड से हमारे 41 असली, और सबसे अच्छी बात टीम इंडिया का प्रयास दिखा, जो राट माइनर्स थे, यानि कि जो मजदूर उन्हें बचाने गए थे, उनमें हिंदू भी थे, मुसल्मान भी थे, मुन्ना खुरैशी भी था, अंकित भी था, तमाम लोगों ने मिलकर उनकी जान यह तमाम गोदी मीडिया के जो सम्मान हैं, वो यह कह रहे थे कि विपक्ष यह दूआ कर रहा था कि यह ओपरेशन फेल हो जाए, यानि कि पहली बात उत्तरा खंट टनल का यह घटना क्रम क्यूं हुआ, सरकार से सवाल ना करो, मगर न सिर्फ फिर उसके बाद प्रधान मंत अभिसार यह जो पूरा घटना क्रम है, यह बहानक दुखद है, क्योंकि यह मौका है मीडिया से सवाल पूछने का जिने वो हीरो बना रहे हैं, चाहे वो मोधी जी हो या धामी जी हो जो मुख्यमंतरी हैं उतराकंड के, उनसे सवाल पूछने का कि यह सुरंग इस तरह से क यह बनाई जा रही थी, यह जो कंपनी है, इसके खिलाफ कोई केस क्यों नहीं हुआ, इस कंपनी के क्या लिंक हैं बड़े उद्योग पतियों से, यह सारे सवाल पूछने के बजाए, जिन से सवाल पूछने हैं, उनको आप हीरो बनाकर एक बहुत ही निचले स्तर की पी आर एजेंसी में तब्दील हो गया मीडिया का ये पूरा का पूरा केमा, जो सिर्फ और सिर्फ मोधी गुरगान में भरोसा करता है, अभिसार क्या है आपका पंच? इस मुद्दे पर मेरा पंच ये है कि हर बड़ी घटना के बाद एक टूल किट जारी होता है, जनता भी ये देख रही है, जो तमाम मिसाल मैंने आपके सामने गोदी मीडिया के पत्रकारों की पेश की, सब की भाषा एक ही है, सब यही कह रहे हैं कि सहाव वर्ल्ड कप में इन्होंने प्रधान मंत्री को गाली दी, वर्ल्ड कप में हार को लेकर, अब यही उम्मीद कर रहे थे कि भाई उत्राखंड में भी यही होगा, याने कि असफलताओं पर सरकार से सवाल ना किया जाए, और जहाँ पर सरकार मुश्किल में होगी, प्रेशर में होगी, टूल किट है, क्या है, समुद्धे का पंच, बताएंगे और मिलेश, लोगों को बचाने आए, उन्होंने मेहनत की, उनके कारण, उनके निर्देशों पर लोगों की जान बची है, क्या गजब का गुनगान हुआ, लेकिन असलियत यह है, अविसार, कि जो इस पूरे मामले के फरिष्टे हैं, 41 लोगों की जिन्दगी बची है, जो और वाकई जो आपने कहा रैट माइनर्स हैं, और ये जो रैट माइनर्स हैं, 12 लोग इसमें मुस्लिम हैं, दलित हैं, और उत्पिरिच समाज के लोग हैं, तो मजदोरों ने मजदोरों की जान बचाई, लेकिन ना का हिस्सा होता है, कि अगर आप फस गए, तो वहाँ से एसकेप कर उठोना चाहिए, ये बहुत ही बेसिक चीज है, इस बुनियादी मुद्दे को मीडिया को उठाना चाहिए, उन्होंने नहीं उठाएं, जो की नक्षा मिल गया, हमने दिखाया अपने प्रोग्रांस में, जो इसका निर्मान कर रही है, उसका एक और इतिहास रहा है, आपको याद है, एक और दुर घटना हुई थी, जिसमें करीब शायद 40 लोग मारे गए थे, इनका एक इतिहास रहा है, अरे भाई, ये बुनियादी सवाल है, उठाओ, प्रधान मंत्री ने उस पूरी घटना क जब तक वो बाहर नहीं आ गए थे, एक शब नहीं का था, प्रधान मंत्री को इतिहास रहा है, मनिपूर में भी कुछ नहीं बोलते हैं, विपक्ष को ताना मारने के लिए, वो लोग संसद में बोलते हैं, ये तमाम मिसालें उससे बचने के लिए, इस तरह का अग्रेशन जो मैंने अभी अभी दिखाया अपने दर्शकों को, क्योंकि देखे इस से एक बात बिल्कुल साफ है, कि जिसकी जो मैंने कहा भी अभी सार, कि जो लोग जिम्मेदार है, सवाल है, चार धाम पर योजना जो बन रही है, इसको लेकि जो लंबे समय से सवाल उठ रहे हैं, इस टनल में escape route क्यों नहीं था, भारत के अलावा कहीं पर भी घटना हुई होती इस तरह से, जहां पर escape route के बिना आपने इतनी बड़ी सुरंग बना दी, जो की नक्षे में है, अब लोग बोलने हैं कि नक्षे को लोग भूल गए, कंपनी भूल गई, लेकिन एक मामला कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि अभी देखी, मैंने वहीं कहा, यहां जो लोग जिन से सवाल पूछा जाना चाहिए, क्योंकि यह dream project, प्रधान मंत्री नरेन मोदी का है, तमाम विरोत के बावजूद, all weather road, इतने 10 km चौड़ी रोड, किसकी वजह से बन रही है, और सवाल है कि टनल को बचाने के लिए आपने इतने दिन जो जाया किये, रैट माइनस को हीरो के तौर पे आप क्यों नहीं पेश कर रहे हैं, क्यों नहीं यह प्रोफाइल पेश कर रहे हैं, कि यह कंपनी क्या है, अभी तक किसी और अगर प्रदेश में हुआ होता, जहां विपक्ष कि सरकार है, तो आपको लगता है, इसी तरह की रिपोर्टिंग हो रही हुती, और जो लोग ट्वीट कर रहे हैं, अभी सार, दिली से कितना दूर है, नौ दिन तक यह लोग इंतजार करते रहे, क्योंकि मोदी जी इंतजार कर रहे थे, कि वर्ल्ड कप भारत को मिल जाया, उसके बाद गुडगान हो, नौ दिन तक इस मीडिया के तमाम लोग जो आज ट्वीट आपने दिखाए हैं, एक ने भी एक स्टोरी नहीं की, उर्मिले जी यह तो शुक्र है, यहाँ पर मीडिया को या भाजपा की संसकारी प्रचार तंत्र को कोई मुस्लिम विलिन नहीं यहाँ जो हीरोस थे, चाहे मुन्ना कुरेशी हों, इन लोगों ने अपनी जान पर खेल के बाजी लगा कर, रैट माइनर्स जिसकाम जिकर बार-बार कर रहे हैं, बचाया, बलकि आपको याद है, बाला सोर में, इस प्रचार तंत्र ने, एक मुस्लिम जो है, स्टेक्शन मा अंकित भी था, देवेंदर भी थे, हिंदू दोनों थे, मगर यहाँ पर वो भावना थी जिसके चलते हैं, देश चलता रहा है, टीम इंडिया की भावना, जा हिंदू मुसल्मान दोनों एक साथ मिलकर जीत हासिल करें, शब्बिस घंटे, शब्बिस घंटे लगातार काम क मेरा कहना है कि अच्छा काम करने वाला किसी भी जाती का, किसी धर्म का, किसी विरादरी का हो सकता है, लेकिन संजोग ऐसा है कि इस घटना में, जो वाकई अच्छा काम करने वाले लोग हैं, जिन्होंने जान बचाई, वही 12-14 दिन तक तो कुछ हो ही नहीं पाया, भात है मैंले लेकिन हमारी टेक्नालोजी उन्हों लेलि भारत की पुरानी पारमपरी है इसके आधार पर वो उन लोगों तक पोहुचे Signal वहां पूच नई सकी और संजोग देखीकिए कि वे, सारे दलित और muslim है संजोग है कि इस घटना में वही लोग हैं शायद यह एक कारण हो सकता है कि टीवी पुरम में इनको हीरो की तरह नहीं पेश किया गया कुछी लोगों को बड़े लोगों को और एक सवाल भी नहीं उठाया गया कुछ इन्वरेमेंटलिस से बात होई है फोन पर उन्होंने कहा कि इस रास्ते के बनाये जाने से पहले सीरियस कंसर्ण रेज करते हुए बहुत सारे विशेशग्यों ने बात कही थी लेकिन उनको अंदेखी की गई है विशेशग्य तो आप चुप हो गए हैं अब तो बोलते है इस के लिए आपने तीन रूट सजेस्ट किये गए थे एक इस पर कौन सब्सक्राइर होंगा इससे क्लाब करवाई होगी होगी और अभी तक क्यों नहीं हुई अभी तक एक पैसा उस कंपनी से एक कंपनी से न प्रशाशन ने की और ना ही मीडिया ने पूछा है मोरवी में भी घटना हुई लंबे समय तक उस कंपनी के खिलाब कुछ नहीं हुआ जब दबाव बढ़ने लगा मीडिया का खासकर मतलब अंग्रीजी मीडिया ने सवाल उठाया वेब साइटों पे उठा तब जाकर हलकी फुलकी कुछ बात हुई एक और घटन तिव Western सोद्यव मांग सकते हैं डिया के अंदर पत्रिकारता करने वाल इते बात कर रहे हैं पूरा कवरेज था वह हमने तेजस की उडम के दवरान देखा पूरा फोकस्द प्रदान मंतरी पर ठीक है, make in India वाले भावना को अगर प्रदान मंतरी प्रस्तुत कर रहें, तो वो मेरा पाइलेट कहा है, सिर्व प्रदान मंतरी के चहरे पर थे आप, विंकटेश्वरा, विंकटेश्वरा हमारे आराध है, वहां पर क्या देखा हमने दौर लगाई जा रही है प्रधान मंत्री को कैप्चिर किया जाके हमने केदारवात में देखा कि पंडित को धकार देखा गया था कि एक बात और अभिसार जो आपने दिखाया इस पर दर्शक उनने देखा पढ़ा इसमें जो मेडिया के लोग है वह बात ऐसे कर रहे हैं जैसे भाश्पा के परवक्ता है वह पूछ रहे है कि विपक्ष खुष हो जाता यह वह इस क्रिमिनल डिफरमिशन वाला केस है यह तो कि यह कैसे बेहुदा चीजे कह सकते हैं कि देश के लोग देश का विपक्ष इन नागरिकों की चिंटा वजी देश किया जा रहे है और आप बतारे कि वो लोग खुष हो जाते और वो लोग इसका इंतजार कर रहे थे यानि आप एक माइंडसेट कर रहे हैं कि इस देश में सिर्फ मजदूरों की चिंटा मोदी जी को थी उन मोदी जी को जिनको नौ दिन तक एक लाइन का ट्वीट कर करना एक लाइन का फोन करना पहला फोन आपको याद है वर्ल्ड कप के अगले दिन किया था जब ब्रेकिंग न्यूस चलनी शुरू हो गई थी कि मोदी जी ने धामी को फोन किया वह नौवा दिन था गटना का तो आप देखिए कि जो लोग इतने चुप थे और मान लिया कि भाई दिवाली का देन है कुछ हो नहीं सकता तीन दिन तक तो वहां कुछ हो ही नहीं और यह लोग जो ने बचाया दरअसल यह लोग मजदूर जो उर्मिले जी कह रहा है मजदूर मजदूर को बचाने पहुचा और अपनी जान को जोखिम में डालके दरअसल इनों ने देश के उपराशपदी जगदीब धनकर एक सामवैधानिक पद राजनीतेक पक्षपाज से उपर मगर उनका बयान सामने उभर कर आता है कि जैसे महात्मा गांधी उप्षवा करते थे मौजूदा युग पुरुष हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ये तुलना उन् अभिसार ये लगता है कि शैद धनकर जी भी भूल गएं और सभी लोग भूल गएं कि उनका क्या पद है उस पद की गरिमा क्या है और उस गरिमा के तहत वह क्या कहना चाहिए और क्या नहीं कहना चाहिए मुझे लगता है कि पूरी की पूरी मशीनरी को इसी तरह से ऑपरे जी तो धनकर सही तमाम constitutional पत्पे लोग बैटे उसका पाठ करते हमें दिखाई देंगे अभी सार क्या है इस पर आपका पंच इस मुद्धे पर मेरा पंच यह है कि देश में जब आपातकाल लगा था 1975 से तब एक देवकांत बरुआ था जिसने कहा था कि इंडिया इस इंडिया मगर आज आप देखें आप जहां हाट डालें आपको धेरो देवकांत बरुआ मिलते हैं जगदीब धनकर उनकी जीती जाकती मिसाल है यह सब क्यों हो रहा है ताकि आप प्रधान मंत्री के कामूं की आ आलोशना ना कर सके उन्हें इश्वर तुल्ले बना दे ना सिर्व इश्वर तुल्ले इश्वर से बड़ा धर्जा दे दे और मेलेशी क्या इस मुद्दे का पांच भारती जनता पार्टी में और मुझूदा शासन में भी जो बड़े पदों पर बैठे लोग हैं दरसल उन्होंने एक अजीब तरह की मेथडोलोजी एडाप्ट कर ली है जनता को एक तरह से जनता पर अपनी बात को इंपोज करने का अपनी गलत बातों को सच्ची बताने का कि भाया मोदी जी तो भगवान है इनको चनोती देने का इनकी आलोचना करने का कोई हम मतलब नहीं रहा गया है मुझा लगता है लोक तंतर के लिए सबसे खतरनाक ये घड़ी है भाशा जगदीब धनकर वाला केस जो है बहुत दिल्चस्प है इन्होंने ये बयान दिया हम जानते हैं राजसभा के सभापती के तौर पर जब हिंडिनबर्ग रिपोर्ट उठाई जा रही थी तो आपको यादे कितना उग्र हो गए थे बोले लगे थे नहीं नहीं होगा देश का अपमान नहीं होगा आपको याद होगा जब पश्रमंगाल के राजपाल हुआ करते सड़क पर उतर आते थे मानु भाश्पा के कोई कार करता हूं नेता हूं जबी धनकर जो जिसे कहते हैं जो नुकसान पहुचा रहे हैं इस देश की सामविधानिक जड़ों को वो अप्रत्याशत है और देखे मुझे लगता है कि यह एक इस्टैबलिश किया जा रहा है शपत भी दिलाते थे वे सब उनका बुनियादी काम बुनियादी क्वालिफिकेशन होता था कि आपको राजा का गुडगान करना है राजा से सवाल नहीं राजा का गुडगान तो आप देखेगा उपर से लेकर नीचे तक अभिसार सारे के सारे लोग राजा यानि मोदी जी का गुडगान कर रहे हैं और मोदी जी भी उसी तरह से बिहेव करते हैं जब आते हैं नई संसद में कौन आएगा कौन नहीं आएगा राष्टपती नहीं आएगी क्योंकि उपर फोकस हो जाएगा वह एक आदिवासी मैला है इस तरह कि अंगिनत उदारण है और यही व अमेधानिक मर्यादा को दरकिनार करते हुए सिर्फ और सिर्फ भक्तगणों को स्थापित करते और वो आपका गुडगान करते रहे हैं और जगदीद धंकर कोई अपवाद नहीं है आप राजपालों को देखिए जो जिस तरह से हिटमें की तरह आज की तारीख में राज् आप राजपालों करते हैं आप रात्सवा नाम लिया अच्छा किया जास्टिस अरून मिष्रा जी जो अन्हों नहीं क्या था मोदी के लिये जो हुच बात कहीं थी पुजे गजैक्म्यादी नहीं आद आ रहे हैं लेकिन उनने कहा कहीं इन तक अंग्रेजी के कुछ अख़पारों में बात चपती रही टीवी पिरम बिल्कुल खामोश रहा अनेक ऐसे लोग हैं और राजिपालों का राजिपालों की इस्तिती यह है कि तमिलनाड के राजिपाल सुप्रिम कोट की लगातार तिपणी के बादूर दस विधायकों क को लेकर बैठे रहे दस विधायकों को और एक को उन्होंने वो किया फिर इसके बाद उन्होंने जिद्दकी की नहीं आगे नहीं बढ़ेंगे सदन बैठा सदन ने फिर से पास किया उन बिल्को और फिर भेजा अब फिर वो कुछ करना चाहते हैं अमिन इस तरह का आरिप म बैधानिक मर्यादा और मानिताओं को उसमूं की धज्या उठादी किया नहीं है दुझा में एक नया ट्रेंड चल पड़ा है कि जहां जहां डिमोक्रसी हैं और जहां जहां शासन्टंत्र में एक शत्राज यानि प्रचंड बहुमत आ गया है सरकारों का वहां वहां की अनी पूरी दुनिया में चल रहा है, आप दुनिया के अनेक देशों को देख सकते हैं, हमारे आप तरकी को देख लिजे, आप दूसरे अने कई देशों को देख लिजे, तो मुझे लगता है भारत भी उसी की दोड़ में शामिर हो गया है, और सारे के सारे लोग इस पार्टी के स लिखी यह वह बड़ा अंदोलन होता है, आदमी कहते था, नहीं, मुझे ऐसी आज़ादी नी चाहिए, ऐसाँ हyour, ऐसी हिम्मत है इस देश में, या इस प्लिटिकल पार्टी में, किसी में, उन्west lift के यो बड़ा मज़िदार है, अबिसार, कितना दुख हो रहा होगा उनको यह बोलने में कि इनकी तुलना मैं कर रहा हो, तो यह सोच रहे थी कि मैं चेहरे को रीट करने कोशिश कर रहे थी, कि धनकरणजी को वाकई जब बोलना पड़ा होगा, कि पिछली सदी के ये और इस सदी के ये है, तो दिल पे बड़ा पत्थर लग रहा होगा कि व का नाम नहीं ले पार हे हैр व सावरकर जी का नाम नहीं ले पार है और गोड़िसे का नाम तो लेने में काफी मुश्किल हो जाती है इंटरनाशनल विश्व गुरू का भी मामला है तो मुझे लगता है ये बात बिलकुल साफ है अभिसार मजबूरी में ही चाहे उनको मोधी जी को विदेश में जाके गांधी जी के आगे जुखना पड़े या जब G20 करते हैं तो कोई और जगा नहीं मिलती है उनको जाना पड़ता है राजगाट भी तो ये भी एक मजबू पूरी है कि सत्य और अहिंसा के जो पुजारी है नाम तो आपको लेना ही पड़ जाता है अब ये बोल नहीं पाए हो सकता है इंदार करेंगे हम लोग 2024 तक का कि हो सकता है उसके बात बोलें कि उनको भी लांग दिया है और अब सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ अरे भाई जो बहुत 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 शुक्रिया उर्मिलेश जी और भाषा आप दोनों का इंडिया की बात में बस इतना ही दीजे इजासत नमस्कार